नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं HS bihar. 5 दिसंबर को नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने पटना के गांधी मैदान में एक धरना प्रदर्शन किया था गांधी मूर्ति के पास किसानों के समर्थन में, और उस धरना प्रदर्शन के बाद पटना जिला प्रशासन ने tejashwi yadav समेत महागठबंधन के 18 नेताओं पर एफआईआर कर दिया था। एफआईआर होने के बाद तेजस्वी काफी ज्यादा गुस्सा हो गए। गुस्सा में उन्होंने सीधे-सीधे नीतीश कुमार पर हमला किया और कहा कि नीतीश कुमार जी डरपोक और बंधक मुख्यमंत्री जी, अगर हिम्मत है तो गिरफ्तार करवाइए। किसानों के समर्थन में अगर आंदोलन करना बहुत बड़ा जुर्म है तो हमें गिरफ्तार करवाइए, और अगर गिरफ्तार नहीं करवाइएगा तो हम स्वयं गिरफ्तारी देंगे। किसानों के समर्थन में फांसी पर चढ़ने तक के लिए तैयार हैं। अब तेजस्वी के बयान के बाद जेडीयू ने कल भी पलटवार किया था और आज एक बार फिर पलटवार किया है और कहा है कि जेल तो आप जरूर जाइएगा। सीधे सीधे जेडीयू एमएलसी neeraj kumar ने tejashwi yadav को कहा है कि जेल तो आपका जाना तय है। सुबह सुबह ही एक पोस्ट करते हुए ट्विटर पर उन्होंने एक पोस्ट किया और पोस्ट में वो लिखते हैं, भ्रष्टाचार के वंशबेल यादव तेजस्वी, आपकी गिरफ्तारी भी होगी, जेल भी जाएंगे, पर किसानों के लिए ढोंग दिखाने को नहीं, बल्कि इसका मसौदा तो आपने खुद तैयार किया है। जंगलराज के दौर में नौकरी के नाम पर किसानों की जमीन तरुण के नाम से लिखवाया, अब मचिया से चिचियाना बंद कीजिए। सीधे सीधे जेडीयू एमएलसी neeraj kumar ने tejashwi yadav पर हमला किया है और जिस तरह से इलेक्शन से पहले तरुण के नाम को लेकर बवाल मचा था, जिसमें कि अपने tejashwi yadav के जो चाचा हैं और कई आसपास के जो उनके गांव के लोग थे, उनके जमीन जो है वो तरुण के नाम से लिखवाए गए। तो बड़ा सवाल ये था कि तरुण कौन है। बाद में tejashwi yadav ने खुद इस पर बयान दिया था और बताया था कि तरुण उन्हीं का नाम है, बल्कि और किसी का नाम नहीं है। लेकिन अभी भी बिहार में जेडीयू इसी को लेकर tejashwi yadav पर हमला कर रही है, शायद उसके पास और कुछ करने के लिए बचा भी ना हो। अब हम आपको ये भी बता दें कि tejashwi yadav जिस तरह से किसान आंदोलन के समर्थन में लगातार आवाज उठा रहे हैं, उसके बाद बिहार में की जो राजनीति है वह काफी ज्यादा गर्म हो गई है। लेकिन एक और बात बतानी होगी कि साथ में एक फोटो भी neeraj kumar ने शेयर किया है इस ट्वीट के साथ, और उसमें वो ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि किस तरह से राजद जो है वो बड़े नेताओं का अपमान करती है। इस पो-, पोस्ट से पहले उन्होंने एक वीडियो भी जाहिर की थी जिसमें उन्होंने सीधे-सीधे यह कहा था कि tejashwi yadav ने प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह को उनकी औकात दिखा दी। आपको बता दें कि जो आंदोलन हुआ था, जो धरना प्रदर्शन गांधी मैदान में हुआ था, उसमें tejashwi yadav कुर्सी पर बैठे नजर आ रहे हैं, बल्कि बगल में ही एक बुजुर्ग हैं जो उन नीचे बैठे हैं, और इसी को सर्किल करते हुए neeraj kumar कहते हैं कि यही औकात रह गई है राजद में बुजुर्ग नेताओं की। पिता तुल्य जगदानंद प्रसाद सिंह को अपने चरणों में बैठाकर tejashwi yadav ने यह बता दिया कि किस संस्कार के वो जननी है और किस प्रकार से उन्हें संस्कार मिले हैं। तो इस तरह का लगातार हमला जो है वो जेडीयू अब tejashwi yadav पर और सीधे सीधे कहा जाए तो व्यक्तिगत हमला अब कर रही है। अब देखना है कि राजद की तरफ से इस पर क्या पलटवार होता है, लेकिन क्योंकि कल 8 दिसंबर है और किसानों ने भारत बंद का ऐलान किया है, राजद ने इसका समर्थन भी कर दिया है, तो देखना होगा कि कल क्या कुछ होता है और बिहार की सड़कों पर भी भारत बंद किसानों के समर्थन में कितना सफल हो पाता है। फिलहाल के खबर में इतना ही। खबरों में लगातार बने रहने के लिए हमारे चैनल hs bihar को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं। धन्यवाद।